प्लेऑफ का पूरा शेड्यूल आया, आरसीबी के लिए जो है वो खुशखबरी लाया। अब विराट की जीत जो है वो पक्की है और अब जो है टॉप फोर की टीमें जो है बिल्कुल जो है वो डिक्लेयर हो गई है। जहाँ पहली पे केकेआर जो बनी हुई थी पहले से, दूसरी पे जो है एसआरएच ने बाजी मार ली है क्योंकि आरआर का केकेआर का जो आखिरी मुकाबला था, सत्तरवां मुकाबला, वो बारिश से धुल, धुलने के कारण जो है एक एक अंक जो है दोनों को देना पड़ा। इसलिए जो है आरआर जो है वो तीसरे नंबर पे रही, चौथे पे जो है वो आरसीबी थी। तो इसी के साथ जो है पहला क्वालिफायर मैच जो खेला जाएगा के के आर वर्सेस एस आर एच के खिलाफ खेला जाएगा, जो कि 21 तारीख को नरेंद्र मोदी स्टेडियम में जो है वो खेला जाएगा। दूसरा मैच जो होगा वो होगा एलिमिनेटर, क्योंकि ये इसलिए बोल रहे हैं जो भी टीम यहाँ से हारेगी वो सीधा जो है वापसी जो है उसकी टाटा आईपीएल 2024 से जो है उसकी विदाई जो है वो हो जाएगी, चाहे वो आरआर हो चाहे वो आरसीबी हो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट मैच है। और इसके बाद जो है जो खेला जाएगा एलिमिनेटर मुकाबला जो है वो खेला जाएगा। जैसे कि मैंने आपको बताया, मैं आपको आईपीएल का जो है पूरा शेड्यूल बता देता हूँ। जो भी इक्कीस तारीख को जीतता है वो सीधा जो है वो फाइनल में पहुँच जाएगा। जो भी यहाँ से हारेगा वो तीसरी और चौथे नंबर में से जो भी टीम जीतेगी वो उससे जो है वो चौबीस तारीख को जो है वो भिड़ंत होगी। चौबीस तारीख के बाद जो भी जीता है वो सीधा जो है फाइनल में जो है वो जाएगा। और छब्बीस तारीख को छब्बीस मई को जो है हमें आईपीएल का जो है वो नया सरताज जो है वो मिलेगा। अब वो देखते हैं चारों में से कौन सी टीम होती है। आप कमेंट करके ज़रूर बताना आपको क्या लगता है कि आईपीएल ट्रॉफी इस बार कौन जीतेगी।